हलो एब्रीवन गूड इवनिंग वेलकम बैक टू मैई चैनल कपूर फैमिली व्लॉग्स और अभी बस ये रात का टाइम हो रहा है इसके पापा भी आये थे तो बस कावे की नहीं हम दवाई लेने जा रहे हैं क्योंकि उसकी तब्वे ठीक नहीं है काफी दिनों से और मेरी भी तब्वे ठीक नहीं है तो बस कावे को काफी दिनों से बुखार वगएरा चड़ उतर रहा था दवाई ली थी पर उससे कोई फरक नहीं पड़ा तो अब इसके पाप आयें तो दूसरे डॉक्टर को दिखाने जा रहे हैं और आज काफी दिनों बाद मैंने अपना ब्लॉग स्टार्ट किया है आज कावे ने कैमरा ओन किया और मुझे कह रहा मम्मी ये लोग वीडियो बनाओ क्योंकि मैं काफी दिनों से वीडियो वगएरा कुछ बना नहीं रही थी मुल्म दिन नोय अच्छ ईसोगे कैन कावे ने कुछ सा जाए अब बस दॉक्टर के पास आय थी तो कावे का टेस्ट उन्होंने बोला था बलड टेस्ट करने के लिए नहिक बड़ टाइफएड कर लेते हैं तो अब बस उसका टेस्ट हुआ था वैसे वो टीका लगा लेता है पर ना उसको बलड टेस्ट उसने कभी करवाया नहीं तो इसको डर लग रहा था तो इसलिए इतना ज्यादा रोने लग गया इसके टेस्ट की रिपोर्ट भी आ गई थी तो अभी डॉक्टर तो बैठे नहीं वे थे तो फिर यहां पे जो उनके साथ में बैठे होते उन्होंने बस रिपोर्ट व रख रहे थे इसमें कपड़े वगयरा पैक कर रहे थे और हम लोग यहां से बस शिफ्ट कर रहे हैं तो इसलिए थोड़ी पैकिंग वगयरा चल रही है याना को भुगा के घर छोड़ा हुए वह होती है तो तंग करती है बहुत ज़्यादा और यहां मैंने याना की जो अल यह रसोई का जो समान है वो निकाला हुआ था उसको पैक वैक कर रहे हैं क्योंकि मेरे से तो यह सब होता नहीं है बस मैंने रख दिया था इसके बापा पैक कर रहे थे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है शिफ्ट करने में इतना समान खिल रहा पड़ा था बहुत ह पैक कर रहे हैं तो अभी इसलिए फिर याना को बुआ कि यहां पर छोड़ दिया था वह उती है रहा तो बहुत तंकरती है बस उसके कोशन्स लगे रहते हैं कभी कुछ कभी कुछ पूछती है और यहां पर बैड वगएरा खोल दिया बैड के अंदर से समान निकालेंगे लो बैड में इतना समान रहता है कि वाथ तो बैड में से समान निकाल रहे हैं अब ये नेक्स डे मॉर्निंझ की वीडियो है क्योंकि अभी राथ को इस सारा समान निकाला हुआ था पहले नीचे रखा था फिर मैंने बैड पर रख दिये था और अभी दीदी का ना ओगे द तो सासाथ वो अपना ड्रॉइंग का पेपर दे रहा है और यहां पे देखो रात को दवाई लेके आए वे थे कावे की दवाईयां रखी हुई है और सच में सारे घर में अंदर भार सारी जगा समान फैर कर दो सकते है और सकते है और सकते है और सकते हैं बस ये नेक्स डे का वीडियो है ये मॉर्निंग के अभी चार बज़ रहे हैं क्योंकि समान वाले भी आने का था हम लोग जल्दी आ जाएंगे सुबह तो अभी उन्होंने जो सारा समान था वो नीचे लाके रख रहे थे जो भी पैक वैक किया वा था वो समान नीचे ले आये थे वो तो अभी पहले उन्होंने बुला हम लोग जल्दी आ जाएंगे और जब हमने एक पूरी बड़ी गाड़ी की हुई थी और वो गाड़ी अंदर ही नहीं आई उसके बाद ये सारा समान दुबारा से स्टोर में रखा उन्होंने क्योंकि फिर गाड़ी अंदर नहीं थी तो फिर उन्होंने बोला कि 9-10 बजे के करीब गाड़ी आएगी तो दो बार करके हमारा समान जाएगा क्योंकि समान जाता था और अब ये सुबह के शायद 9-9 बजे का टाइम है तो बैड़ बैड जा चुका था तो इसके बापा यहां पर वीडियो बना रहे थे मैं इ मेरा भी नहीं था पर ये ना बैक साइड का था हम काफी टाइम से शिफ्ट होने की सोच रहे थे तो इसलिए शिफ्ट तो हमने करना ही था और बस हम यहां पर पोच गए थे जहां भी हमने शिफ्ट किया है जहां पर तो अभी समान लाने में बहुत जादा दिक्कत हो गई शाम हो गई थी क्योंकि दो बार करके समान आया था और आदा समान तो गीला भी हो गया था क्योंकि बारिश बहुत तेज हो गई थी उन भाया ने समान धब भी दिया था पर उसके बाद भी काफी समान हमारा गीला हो गया था तो बहुत जादा दिक्ट थी क्योंकि बारिश तो काफ्य टाइम से आये डेली की अर्दी और उस दिन बहुत ज्यादा बारिश भी आ रही थी तो बस मैं यहां पे सोफा वगरा सेट कर रही थी और यह सारा समाना उन्होंने अभी इस रूम में लाके रख दिया था तो समझ नहीं आ रही थी कहां से क्या शुरू आत होगी पहुत सारा समान था ऐसा लाग रहा था जैसे पता नहीं कैसे काम होगा और यह अभी चार पार जिन का वीडियो है क्योंकि मैंने ठोड़े थोड़े वीडियो बनाई थी कभी कावे बना रहा था कभी मैं बना रही थी और यहां पे उस दिन बस समान वगरा शिफ्ट किया तो बहुत देर हो गई थी टाइम भी जादा हो गया था और यह नेक्स डे का वीडियो है और यहां पे बिजली वाले भहिया आए मैं और यहां पे भहिया आए मैं अर्बन कंपनी से बाथरूम क्लीन करने के लिए तो यह बाथरूम क्लीन करने के लिए आए मैं भहिया क्योंकि बाथरूम न थोड़ा सा गंदा हो रखा था और मेरी हिम्मत भी नहीं थी साफ करने की तो इसके पापा ने फिर महीं से फिर फोन करके महां से बूला लिया था इन भहिया को तो इन्होंने बहुत अच्छे से बाथरूम क्लीन किया था और भार वाला टीवी भी लग गया था तो यह भहिया अंदर वाला टीवी लगा रहे थे क्योंकि फिर अगर टीवी वगएरा होता अच्छा और पैशे भी उन्होंने कुछ जादा नहीं लिये थे पैसे भी बहुत सही लिये थे उन्होंने साफ करने के लिए और अभी भी कैसे समान फैला पड़ा है अभी तो बस ये भाईया यहां पे गए तो मैंने यहां पे फ्रिज वगएरा साफ कर रही थी पाल, आपर चाल हुआटा हुआ हुआ काल क्थाओाफाब्पट नफॉआदा काल सकती हुआं पॉआयाफ गा बाइचर्टटब बाँ डाफ भुआ पुआ हुआ करने के बाद यहां से मैं धोरी थी दरवाजे वगएरा फर्ष वगएरा सारा धोरी थी क्योंकि यहां पर पानी जाने का था तो रास्ता तो यह मैंने का चलो धोई लेती है क्योंकि आज शाम को फिर इयाना ने भी आना था उससे पहले मुझे अपना कामवाम खतम करना था थोड़ी वो सैटिंग तो हो गई थी पर अभी समान वगएरा थोड़ा सा भी रखना बाकी रह गया था मैंनका यह सब तो होता रहेगा पहले फर्ष वगएरा साफ कर लेती क्योंकि फिर शाम कोई याना आ आईगी तो उसके बाद फिर इतना होनी पाता वो आगे पीछे आगे पीछे बस लगी रहती है तो यहाँ पर बस मैं सारा धोरी थी क्योंकि यह न काफी टाइम से बन था और यह सामने गैलरी है और सामने उधर फ्लोर बन रहे है कोई तो ब को रहे स्पाइड में अधर सैड मैं अधर मेरा शोना आगया है अब jaar can आज ममाशी कितने दिन हो आज मिले मेने जरुना दिर नहीं करना आज ममाने सौड़ी सुफाय करें आनले करते की अनले हैं वाप लिए ने होजे हैं युदी कारले युदी टीमी लग जया युदीमी लग जा श्रक टेशल करना युदृ